Good morning all of you. Myself Supriyo Patra, belongs from Jharsuguda, Odisha. Uh, by qualification engineering pass out student हूँ, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग। और पिछले पिछले कोविड से पहले मैंने इस बेहतरीन, इस शानदार सिस्टम का बेनिफिट लिया था फ्रेंड्स। अगर बताओ फ्रेंड्स, आज यहाँ पे मैंने अपना प्रीमियर लेवल कंप्लीट किया हूँ फ्रेंड्स, और बहुत जल्द मैं आज यहाँ पे डिप्लोमेट कंप्लीट करने जा रहा हूँ। और thanks कहना चाहूँगा इस सिस्टम के क्रिएटर ऋषि सर को, और thanks कहना चाहूँगा इस सिस्टम के जो जी एम सर, अनुराग सर और सारे मेंटर्स जिन्होंने मुझे मौका दिए हैं कि आज के इस सेशन में मैं आपका दोस्त और आपका फ्रेंड और आपका भाई जो आज इस सिस्टम को मैं और आज इस प्रोग्राम को मैं एज ए एंकर हूँ फ्रेंड। लोग ऑनलाइन क्या है नहीं जानते थे। समय में एक बड़ा विजन बड़ा विजन लेके एक ऐसे कंपनी जिन्होंने पिछले बाईस साल पहले शुरुआत हुआ था फ्रेंड्स सन दो हज़ार को, और एक बड़े विजन के साथ जो कंपनी dewsoft है फ्रेंड, इन्होंने शुरुआत करते हुए एक ऑनलाइन एजुकेशन का प्रमोशन का लोगों को सिखाने के लिए फ्रेंड्स एक मौका शुरुआत हुआ था। तो आज ये जो वेबिनार है फ्रेंड, आज ये सीरीज में बहुत दिनों से बहुत सारा सीरीज चल रहा है, लेकिन आज के जो सीरीज है यहाँ पे एक ऐसे एक सक्सेसफुल पर्सन से मिलेंगे, जैसे हर सीरीज में हम dewsoft के एक सक्सेसफुल पर्सन से मिलते हैं, तो ये सीरीज में भी हम लोग आज एक ऐसे एक सक्सेसफुल पर्सन से मिलेंगे जिन्होंने जिन्होंने यहाँ से बहुत सारे रिकॉर्ड बनाए, राइट। और जिन्होंने यहाँ पे और जिनके थ्रू से फ्रेंड्स अगर मैं बताऊं, जिनके थ्रू से आज बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे आज आगे बढ़े हैं और उनके सपने पूरे कर रहे हैं। अगर मैं उन्हें पर्सनली फ्रेंड दो से चार बार मिला हूँ, उन्हें बात किया हूँ, बहुत ही कूल नेचर के वो हैं, बहुत ही अच्छे नेचर के हैं, बहुत ही शांत स्वभाव के हैं, राइट। लेकिन उनका नॉलेज जो है ना फ्रेंड बहुत ही जबरदस्त है। आज उनसे सीख के फ्रेंड बहुत सारे लोगों ने उनके जिंदगी में आगे बढ़ रहे हैं, बहुत सारे लोगों ने आज यहाँ पे उनके सपने पूरे कर रहे हैं। मैं आप सारे लोग के डिजिटल क्लैपिंग के साथ मैं उनको वार्म welcome करना चाहूंगा, जिसमें मैं वो और कोई नहीं है friends, CrownAmbassador of dewsoft, जो अपकमिंग ज्वेल में है, बहुत जल्द ज्वेल कंप्लीट करने वाले हैं, बिहार के राजधानी पटना से रहने वाले हैं। अगर मैं उनका नाम कॉल करना चाहूँ फ्रेंड्स तो डिजिटल क्लैपिंग के साथ one and only Mister Kaushal Sinha sir, मैं उनको हार्टली welcome करना चाहता हूँ इन this digital webinar में friends. Welcome to
Thank you, thank you very much Patra sir, बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत गर्मजोशी के साथ आपने मुझे कॉल किया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और इस वेबिनार में आए हुए तमाम लोगों को मैं स्वागत करता हूं। और ऐसा जैसा देख पा रहा हूं कि कई लोग ऐसे हैं जो आज गाड़ी से गाड़ी में बैठे हैं और इस प्रोग्राम को देख रहे हैं। कई लोग ऐसे हैं जो अपने साथ कुछ अपने एसोसिएट को लेके बैठे हैं, कुछ सीखने को मिलेगा, कुछ जानने को मिलेगा। कई लोग ऐसे हैं जो अपने फैमिली में बैठे हैं, अपने परिवार के साथ बैठे हैं, कई लोग दुकान में बैठे हैं और वो इस प्रोग्राम को देख रहे हैं। ऐसे कई लोग हैं जो ड्रीमर हैं, जो अपने सपनों को पूरा करना चाहते हैं और आज इस प्रोग्राम में बैठे हैं तो कुछ सीखने को मिलेगा, कुछ जानने को मिलेगा और वो यहां से सीखकर जानकर अपनी जिंदगी में अपने सपनों को पूरा करने के लिए जी जान लगाएंगे, मेहनत करेंगे। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं अनुराग सर का तहे दिल से आभारी हूं कि जिन्होंने आज के इस वेबिनार में मुझे कॉल किया, मुझे चुना है और उसके लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं सर को। Thank you sir. और जिन्होंने इस आज के वेबिनार में जितने भी गुरुजन बैठे हैं जिनसे मैंने सीखा है, dewsoft के सारे सीनियर्स को मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं। और अपने सी एन एस के फोर पिलर्स जिन्होंने मुझे बनाया, जिन्होंने मुझे सिस्टम सिखाया, मैं उनको धन्यवाद देना चाहता हूं। मेरी खुशनसीबी है कि इस सिस्टम में मैं सुधांशु सर जैसे लोग के साथ काम कर पाया। मैं सुधांशु सर को thanks कहना चाहता हूं। मनीष सर जैसे लोगों के साथ काम करना सीखा, जिन्होंने मुझे सीख बनाया, जिन्होंने मुझे सिखाया कि ये काम कैसे होता है। मैं बहुत प्राउडली ये कहता हूं कि मैं मनीष सर का डाउनलाइन डाउनलाइन हूं। मैं रणविजय सर जिनको ज्ञान का सागर कहा जाता है, मैं प्राउड के साथ कहता हूं कि ये मेरे वो सीनियर हैं। और फायर ऑफ dewsoft के नाम से जाने वाले मिस्टर चिंटू सर, जिनका मैं तहे दिल से आभारी हूं, जिन्होंने मुझे सिस्टम के बारे में बताया, जिन्होंने मुझे सिस्टम में काम करना सिखाया और मुझे इस dewsoft के लायक बनाया, मैं उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूं। दोस्त, जैसा कि मैं आज देख पा रहा हूं कि सारे लोग एक्साइटेड हैं, कुछ हमारे आ, ऐसे लगता है कुछ हमारे गेस्ट भी हैं जो पहली बार इस प्रोग्राम में आए हैं। तो आज मैं अपनी जिंदगी की वो किताब के उस पन्ने के बारे में बयां करूंगा आपसे, जिस पन्ने को पढ़कर, जिस पन्ने को आज भी मैं याद करता हूं तो खुद बहुत रोमांचित हो जाता हूं, एक्साइटेड हो जाता हूं। मतलब ये ऐसा हो जाता है कि यार कैसे, कितना अच्छा वो दिन था, कैसे मैं ग्राउंड में काम किया करता था। और वो पन्ने मैं आपके साथ लेके आया हूं जिस पन्ने को लिखने में बहुत मेहनत किया है। तो दोस्त, अपनी जिंदगी की कहानी शुरुआत करता हूं। शुरुआत एक छोटी सी कहानी के साथ कहता हूं। कहानी ऐसी है दोस्त कि एक दिवाली का समय होता है, दीपावली का समय होता है। दीपावली में आप जानते हैं कि जब दिवाली का समय आता है तो मोहल्ले में साफ सफाई हो जाती है, होने लगती है, घर में साफ सफाई होने लगती है, घर में सजाने का कार्यक्रम होने लगता है, गली में पटाखे छूटने लगते हैं और गली में हर जगह सिर्फ बच्चों के बीच में पटाखों की बात होती है।
हर गली में हर मोहल्ले में पटाखे फोड़े जब फोड़े जाएंगे, ऐसी बातें होती है। तो उसी तरह से एक आठ दस साल का, ग्यारह साल का बच्चे का एक समूह था और वो समूह आपस में बातें कर रहे थे कि इस दिवाली जो आ रहा है, इस दिवाली में मैं ऐसे पटाखा छोड़ूंगा, मैं पापा को बोलूंगा वो आसमान में उड़ने वाले पटाखे लाएंगे, मैं आ, आ, फुलझड़ी लाऊंगा, मैं बड़ा धमाका करने वाला पटाखा लाऊंगा। ये मोहल्ले में ये बातें हो रही थी और दस बारह साल का वो जो बच्चा भी था वो भी इस बात को सुन रहा था, बहुत गौर से ध्यान दे रहा था और उसके ध्यान में भी आ रहा था कि मुझे भी पटाखे छोड़ने, मैं घर जाऊंगा, अपने घर बोलूंगा कि पटाखे मुझे चाहिए। वो दौड़ता हुआ जब घर जाता है और माँ को बोलता है कि माँ मुझे पटाखे खरीदनी है। माँ बोलती है कि बेटा बिल्कुल पटाखे खरीदनी है, एक सप्ताह के बाद दिवाली है, पटाखे भी खरीदेंगे और मिठाई भी खरीदेंगे, पूरे घर को भी सजाएंगे, दिवाली को हम लोग धूमधाम से मनाएंगे। बोला नहीं माँ, दिवाली में तो खरीदेंगे खरीदेंगे, लेकिन मुझे आज पटाखे छोड़नी है, मुझे आज दिवाली, बच्चे लोग गली में पटाखे छोड़ रहे हैं, मुझे पटाखे चाहिए। बहुत जिद करता है, बहुत जिद करता है। तो माँ उसे परमिशन दे देती है और पैसा देती है। वो जाता है, लड़का दौड़ के जाता है और गली में के नुक्कड़ से एक पटाखा खरीदता है, एक पैकेट नहीं खरीदता है, एक पटाखा खरीदता है, एक पटाखा, बड़ा सा पटाखा खरीद के खरीदता है और रास्ते भर ये सोचते आता है कि जब मैं इसे जलाऊंगा, जब मैं इसे जलाऊंगा तो ये जलेगा और जब इसकी रोशनी होगी और लोग देखेंगे और जब लोग पूछेंगे कि ये रोशनी किसने किया है, तो मैं कहूंगा मैंने किया है। जब इसका धमाका होगा, इसकी आवाज जब गूंजेगी चारों तरफ और कोई पूछेगा कि ये धमाका किसने किया है, मैं कहूंगा ये धमाका मैंने किया है। और ये रास्ते भर सोचता हुआ आता है और घर पे आता है, घर में माँ को दिखाता है कि माँ देखो मैंने पटाखे लाए। माँ देखती इतना बड़ा पटाखा, वो डर जाती है, वो कहती है अरे इतना बड़ा पटाखा तुम्हारे लिए नहीं है, ये बड़े लोग, बड़े भैया लोग छोड़ते हैं, तुम्हारे लिए पटाखा नहीं, तुम छोटा पटाखा लेके आओ। बोलता नहीं माँ, मुझे अपने लोगों को दिखाना है, मुझे पूरे मोहल्ले वाले को दिखाना है, मैं जब धमाका करूंगा ना लोग देखते रह जाएंगे, मैं जब रोशनी फैलाऊंगा ना लोग देखते रह जाएंगे, और ये पटाखा मैं फोड़ के लोगों को बताना चाहता हूं कि मैं भी ये कर सकता हूं। माँ बोलती है कि अच्छा ठीक है, लेकिन तुम अकेले ये पटाखा मत जलाओ। माचिस मांगता है, माचिस देती है और अपने हस्बैंड को भी बोलती है कि आप भी इसके साथ लग जाइए, देखिए कहीं हाथ ना जला दे, और बच्चा को जाने देती है और साथ में खुद भी हो जाती है, कहीं बच्चे को चोट वोट ना लग जाए, ये सोचकर वो साथ में हो लेती है। बच्चा पटाखा लेके जाता है, घर के आगे थोड़ा सा आगे जाता है, गली में पटाखे को रखता है, पटाखे को रखता है और माचिस जलाता है। धीरे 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 लगा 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 पटाखा लगा, आग पलीते में आग लगा, लगाने का प्रयास करता है और लगा लगा, और वो दौड़ के भाग के आता है, दूर आता है, पिताजी के पास का पीछे कान बंद करके बैठ जाता है और इंतजार करने लगता है धमाके का, लेकिन धमाका होता नहीं है। और पिताजी के पीछे से जब छुप के देखता है तो देखता है कि अरे पटाखे में तो चिंगारी लगी नहीं, पलीते में तो आग लगी नहीं, तो पटाखा फूटेगा कैसे?
फिर वो प्रयास करता है, फिर माचिस उठाता है और फिर वो जलाता है, फिर धीरे धीरे छी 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 पलीते में आग लगाने का प्रयास करता है और फिर उसको लगता है कि पलीते में आग लग गई है, और फिर दौड़ के भागता है और इस बार घर के अंदर घुस जाता है और दरवाजे के पीछे से झांक के देखता है, देखता है कि अभी तो पटाखा फूटा नहीं, धमाका हुआ नहीं। वो देखता है कि अरे पलीते में आग लगी नहीं। फिर वो तीसरी बार प्रयास करता है और फिर माचिस उठाता है और फिर माचिस जलाता है और धीरे धीरे छी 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 लगता है, लगा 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 लगा, और फिर उसको लगता है कि पटाखे में आग लग चुकी है, अब धमाका होने वाला है, और दौड़ के भागता है और फिर इस बार मां के पीछे छुप जाता है। लेकिन इस बार भी दोस्त पटाखे में आग, पलीते में आग नहीं लगती है, इसलिए पटाखा फूटता नहीं है। अब वो बच्चा डर जाता है, अब वो डर जाता है कि अब उससे हो नहीं पाता, वो डर जाता है और वो फिर पटाखा वहां से हटा लिया जाता है और वो पटाखा नहीं फोड़ पाता है, वो धमाका नहीं कर पाता, वो रोशनी नहीं फैला पाते हैं। दोस्त, ये कहानी की शुरुआत मैंने सिर्फ इसलिए की है कि ये कहानी सिर्फ उस लड़के की नहीं है, ये कहानी हमारी है, ये कहानी आपकी है कि आप भी, हम सब भी बचपन से कुछ करना चाहते हैं, लाइफ में कुछ बड़ा धमाका करना चाहते हैं, बड़े बड़े घरों में रहना चाहते हैं, बड़ी गाड़ियों में घूमना चाहते हैं, बड़े बड़े सपने पूरे करना चाहते हैं। लेकिन जब जिंदगी की में धमाका करने की बारी आती है, जिंदगी में जब पटाखे जैसे dewsoft जैसे बम और इसके चिंगारी लगाने की बारी, इसके पलीते में चिंगारी लगाने की बारी आती है, तो आप डर जाते हैं, आप डर जाते हैं और डर के आप कभी छुप जाते हैं पापा के पीछे, पापा मना कर रहे हैं, डर जाते हैं और मम्मी के पीछे, मम्मी मान नहीं रही है, मम्मी पैसा नहीं दे रही है, डर जाते हैं, घबरा जाते हैं। जब आप अपने सारे सपने पूरे करना चाहते हैं, dewsoft से लाखों लोगों ने अपने सपनों को पूरे किए हैं। ये प्रूवन सिस्टम सिस्टम है। जब इसमें चिंगारी लगाने की बारी आती है इस पलीते में, तो आप डर के घर में छुप जाते हैं, बोल दो ना कि नहीं है, हमसे नहीं हो पाएगा। दोस्त, आप जीवन में कुछ करना चाहते हैं, करना चाहते हैं, तभी तो आप dewsoft के प्रोग्राम में हैं। आप कुछ बड़ा करना चाहते हैं, कुछ कुछ हासिल करना चाहते हैं, अपने सपनों की जिंदगी जीना चाहते हैं, तभी तो आप इस प्रोग्राम में हैं। लेकिन एक हिम्मत और करना पड़ेगा दोस्त, एक हिम्मत और करना पड़ेगा। इस बार पूरे खुले दिल से आपको इस dewsoft रूपी बम में, इस चिंगारी पलीते में चिंगारी में लगानी पड़ेगी, इस माचिस जला के इसकी पलीते में आग लगानी पड़ेगी। एक बार dewsoft जैसे बम में एक चिंगारी लगाइए, इस पलीते में लगाइए चिंगारी, आप देखेंगे कि आप अपनी मेहनत के बलबूते एक जब धमाका करेगा dewsoft के लाइफ में, जब धमाका होगा तो दो से पांच साल में सिर्फ ये धमाका आप ही नहीं, ये धमाका आपका परिवार ही नहीं, ये धमाका आपका मोहल्ला ही नहीं, बल्कि आप ये धमाका जब कर लेंगे तो आपकी कामयाबी पूरे हिंदुस्तान में गूंजेगी। और जब ये कामयाबी पूरे हिंदुस्तान में गूंजेगी तो आप एक सफल और सक्सेसफुल इंसान कहलाएंगे। मेरे दोस्त, ये कहानी सिर्फ आपके लिए है। दोस्तों, मैं अपने बारे में बात करता हूं। dewsoft से पहले मैं एक बिजनेसमैन था, मैं भी धमाका करना चाहता था, मैं भी लाइफ में कुछ बड़ा करना चाहता था, इसलिए पैसे के प्रति बड़ा आकर्षण था। शुरू से कुछ बड़ा करना चाहता था, इसलिए पैसे ज्यादा कमाना चाहता था, इसलिए कम बहुत कम एज से ही मैंने स्टॉक मार्केट का बिजनेस शुरू किया, शेयर बाजार का बिजनेस शुरू किया और माता के आशीर्वाद से, मेहनत से, परिवार के आशीर्वाद से उस बिजनेस में भी बहुत तरक्की करने लगा, बहुत तरक्की करने लगा। बहुत कम एज में ही मैं पैंतीस हजार, चालीस हजार, पचास हजार महीने कमाने लगा वहां से। तो आप जानते हैं कि जब आप कम एज में हैं और पैंतीस, चालीस, पचास हजार रुपए महीने आप कमाते हैं तो फिर आपका सर्किल बहुत बड़ा हो जाता है। सुबह मेरे लाइफ शेड्यूल बड़ा स्ट्रांग था, सुबह आठ बजे मैं घर से निकल जाता था और रात को आठ बजे आता था। फिर आठ बजे आके अपने दोस्तों के साथ एंजॉय करता था, क्योंकि मैं पैसे ज्यादा कमाता था इसलिए अपने दोस्तों में बहुत प्रचलित था, पैसे ज्यादा कमाता था इसलिए उनके फादर माने अंकल लोग के बीच में बहुत प्रतिष्ठित था, बहुत नाम था हमारा कि ये एक लाइन पे है, एक रास्ते पे है, ये कुछ अलग नहीं जाता, ये अच्छा काम कर रहा है। इसलिए मेरा सर्कल बहुत बड़ा था। सर्कल बड़ा होने के कारण कई लोग कई लोग dewsoft में नहीं, लेकिन कई लोग ऐसे थे मेरे फ्रेंड सर्कल में जो पहले से network business, product based company में काम करते थे। कई लोग ऐसे थे और जिनको लगता था कि कौशल, चूंकि मेरे पास पैसे की दिक्कत थी नहीं, कि कौशल को अगर प्लान बताएंगे, सिस्टम बताएंगे तो वो ज्वाइन कर जाएगा और ज्वाइन कर जाएगा तो एक एंट्री आ जाएगी। लेकिन दोस्त, मोहल्ले में और दोस्तों के माध्यम से मेरा network marketing के बारे में मेरा ख्याल कुछ अच्छा नहीं था। कुछ अच्छा क्या, मैं डायरेक्ट बोलता हूं, मेरा विजन बिल्कुल क्लियर नहीं था और मैं इसे खराब काम मानता था। मुझे लगता था कि network marketing वो लोग करते हैं जिन लोगों के पास कोई काम नहीं है। network marketing वो लोग काम करते हैं जो दो हजार, चार हजार, पांच हजार कमाने से संतुष्ट हो जाए, उनके लिए network marketing है। network marketing वो लोग करते हैं जो स्टूडेंट हैं, जो छोटा मोटा काम करना चाहते हैं, जैसे ट्यूशन पढ़ाते हैं, पांच सौ हजार रुपया कमा लेते हैं, वो लोग network marketing करते हैं। हम जैसे लोग जो व्यापार कर रहे हैं, हम जैसे लोगों के लिए जो रास्ते बने हुए हैं, हम लोग जैसे लोगों के लिए network marketing नहीं है या इस तरह का सिस्टम नहीं है। हमें लगता था कि इस तरह की कंपनियां आती है और फिर अपना आ, लोगों को चेन बनाती है और फिर बंद हो जाती है, लोगों का अल्टीमेटली पैसा डूबता ही डूबता है, पैसा बनता नहीं है। और इसलिए जब भी मुझे कोई अप्रोच करता था तो मैं उसे सख्ती से हिदायत दे देता था, और जब उसको मैं बोल देता था कि मेरे पास टाइम नहीं भैया, मैं ये काम इस सब काम नहीं करता, और जब वो चला जाता था तो मैं मैं आज खुल के बोलता हूं कि मैं उसको समझाता भी था, और जब वो चला जाता था तो मैं तरस भी खाता था, ये क्या है यार, ये अपना काम बिगाड़ रहा है, अपनी जिंदगी को बिगाड़ रहा है, कुछ इससे अच्छा कुछ और काम करे। क्योंकि मेरे पास नॉलेज नहीं था, network marketing की ताकत को नहीं जानता था, और आ, इस कारण से मेरा मेरा विजन बिल्कुल क्लियर था कि इस तरह की कंपनियां चलती नहीं है और ये सिस्टम बेकार होता है, यहाँ लाइफ बर्बाद होती है।
लेकिन किस्मत में, मेरे किस्मत में कुछ और लिखा था, मेरे जिंदगी को और इंप्रूवमेंट लिखा था मेरी जिंदगी में। बात वहां बनना शुरू हो गई दोस्त, जब इस बिजनेस की शुरुआत मेरे बेस्ट फ्रेंड ने कर दिया, जो आज फायर ऑफ dewsoft है, चिंटू सर। चिंटू सर ने इस बिजनेस की शुरुआत कर लिया। चिंटू सर जब dewsoft ज्वाइन किए तो जैसे एज यूजुअल सब फ्रेंड को लोग चाहता है कि जब वह ज्वाइन करें तो वो भी ज्वाइन करें। तो जब वो सिस्टम के बारे में मेरे को बता रहे थे तो मेरा उस समय में मेरे कोई दिमाग नहीं काम किया कि ये कोई आगे से चल के मेरे पास आ रहा है, ये मेरी लाइफ है, आने वाला भविष्य मेरा अच्छा हो सकता है, ये बिजनेस मुझे करना चाहिए। और मैंने उनको बोला कि यार मेरे पास टाइम कहाँ है यार, सुबह आठ बजे निकलता हूँ और आठ बजे रात में घर में आता हूँ, दस बजे तक तो घर लौट पाता हूँ, यार मेरे पास टाइम कहाँ है। और network marketing जब dewsoft तुम करो या मैं करूं, बात तो बराबर ही है। आज सोच के हंसी लगता है। और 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 ऐसा नहीं मैं उनको मदद नहीं करता था, अपने दोस्तों को उनको मिलवाता था, चिंटू सर से अपने दोस्तों का प्लान भी करवाता था। और इस कारण से कई दोस्त ऐसे भी हैं जो मेरे सीनियर हैं, मेरे डाउन में, मतलब मेरा विजन क्लियर नहीं था। मुझे लगता था कि ये मुझे चिंटू सर जब काम करने लगे, मैंने उनको काम करते देखा, पैदल काम करते देखा, बाइक से काम करते देखा, कार से काम करते देखा, मैं, मैं देख रहा था कि वो तरक्की कर रहे हैं, लेकिन मेरा विजन क्लियर नहीं था। इसलिए मैं मुझे कभी आगे चल के ये नहीं लगा कि चलो मैं जाके बोलता हूँ यार ये बिजनेस तो तुमने किया है, इसमें तरक्की तुम कर रहे हो, तुम पहले बाइक खरीदे, तुम पहले फिर कार खरीदे, तो मुझे भी ये dewsoft करना चाहिए। बल्कि मेरे को ये लगता था कि मैं तो सेटल हूँ, मेरे पास टाइम कहाँ है यार, मैं जो काम कर रहा हूँ उसी में खुश हूँ। और ऐसे ही चलता रहा। एक बार धन्यवाद देता हूं उस दिन को और धन्यवाद देता हूं चिंटू सर को कि एक बार पटना के सबसे बड़े हॉल श्री कृष्ण मेमोरियल हॉल में एक प्रोग्राम हुआ और उस प्रोग्राम में मुझे चिंटू सर ने कॉल किया। और कॉल किया तो जैसा कि आपको पता होगा या नहीं पता तो मैं बताता हूं, शेयर बाजार में सैटरडे और संडे छुट्टी होता है, वीकेंड होता है तो छुट्टी होता है। तो छुट्टी का दिन था, संडे घर में था, अपने दोस्तों के साथ संडे को मैं पिक्चर देखा करता था। तो छुट्टी का समय में जब आया कि एक प्रोग्राम है, सेमिनार है एस के एम में, तुम आना, श्री कृष्ण मेमोरियल हॉल बिहार का सबसे बड़ा हॉल था। मैं उससे पहले उस हॉल के बारे में कुछ भी नहीं जानता था, क्योंकि हॉल से वास्ता ही नहीं था अपना, एस के एम क्या होता है वास्ता ही नहीं था। लेकिन इतना जानता था कि गांधी मैदान के पास है। मैंने अपने दो दोस्त को लिया, मैंने बोला चल चला जाएगा और अगर समझ में आया तो प्रोग्राम में बैठेंगे, और समझ में नहीं आया तो गांधी मैदान के पास बहुत सिनेमा हॉल है, वहां सिनेमा देख लेंगे। और उस समय गोविंदा की पिक्चर लगी हुई थी, नहीं होगा तो गोविंदा की पिक्चर देख लेंगे। मैं जब सेमिनार हॉल में जाता हूं दोस्त, सेमिनार हॉल में जाना तो दूर समझिए, सेमिनार हॉल से पहले जब गेट पे मैं देखता हूं क्या कि जिस
जिस बिजनेस को।
मैं छोटा समझता था, जिस बिजनेस को मैं दो हजार चार हजार कमाने वाला समझता था, जिस बिजनेस को इसलिए मैं नहीं करता था जिसमें गली गली काम करना पड़ता है, उस बिजनेस के लिए लोग इसके हॉल के दरवाजे पे, गेट पे लाइन लगा के खड़े हैं। एक लेडीज की लाइन अलग है, जेंट्स की लाइन अलग है, और लोग टिकट लेके जाने को तैयार हैं। और हम लोग के पास टिकट नहीं था, क्योंकि हम लोग के पास टिकट इसलिए नहीं था कि चिंटू सर ने टिकट दिया नहीं था। उन्होंने बोला था कि प्रोग्राम में आना है। जब जब मैं वहां गया, प्रोग्राम में भीड़ देख के जागरूकता जागी कि देखते हैं यार प्रोग्राम क्या है। जब मैं गया वहां तो दरबान ने रोक दिया, गार्ड ने रोक दिया कि टिकट कहाँ है आपका। तो मैंने कहा भैया मैं तो चिंटू जी की चिंटू जी की तरफ से आया हूं। तो गार्ड को तो समझ में नहीं आया, लेकिन गार्ड के बगल में एक एसोसिएट खड़ा था, उसने कहा कि आपको टिकट तो मिला होगा ना। मैंने कहा टिकट नहीं है भाई, अब बताओ टिकट कहां से मिलेगा और कितने का मिलेगा। वो बोला टिकट तो यहां नहीं मिलेगा, लेकिन टिकट का प्राइस अढ़ाई सौ रुपया है। मैंने कहा ये देखो, गोविंदा का पिक्चर देखने में बीस रुपया खर्चा होता है और यहाँ चिंटू जी को देखने के लिए अढ़ाई सौ रुपया खर्चा होगा। मेरे को बात चूंकि मैं ये सब जानता नहीं था, मेरे को समझ में नहीं आया। मैंने कहा ठीक है यार, लेकिन आ, मेरे पास तो टिकट है ही नहीं। तो वो लड़का एक काम किया, दौड़ के जा गया और चिंटू सर को बताया कि सर आपके कुछ फ्रेंड आए हुए हैं, आपके फैमिली मेंबर आए हुए हैं। तो चिंटू सर ने पूछा, मैंने चूंकि नाम बताया था वो बताए, तो उन्होंने वहां से टिकट दिया। टिकट मेरे पास आया, मैं एंट्री किया। क्योंकि प्रोग्राम स्टार्ट नहीं हुआ था तो चिंटू सर निकल के अपने रूम से निकल के, हॉल के रूम से निकल के हमको रिसीव करने, हम लोग को दोनों दोस्त को रिसीव करने आए। तीन दोस्त थे हम लोग। जब आए, मुश्किल से बीस कदम होगा दोस्त, मुश्किल से बीस कदम वो आगे आए थे, तब तक हम लोग आगे बढ़ चुके थे। जब हम लोग मिले और उसके बाद जो नजारा मैंने देखा, वही टाइम था, वही टाइम था जब मैं डिसाइड कर लिया कि मैं इस बिजनेस को जरूर करूंगा। क्यों? क्योंकि चिंटू सर एक कदम चलते नहीं थे। क्योंकि मैं जिस चिंटू को जानता था, मैं जिसे अपना फ्रेंड मानता था, जिस चिंटू को जानता था, उस चिंटू को का रूप मैंने ऐसा कभी नहीं देखा था। वो एक कदम चलते नहीं थे कि पचास लोग आ जाता था हाथ मिलाने, एक कदम चलते नहीं थे कि दस लोग आ जाता था पैर छूने, कोई उनसे उम्र में बहुत बड़ा है फिर भी लोग उनके पैर छू रहे हैं। मैं कहा यार ये पैसे से खरीदा हुआ लाइफ नहीं है, ये पैसे से खरीदा हुआ लाइफ हो ही नहीं सकता। मेरे को तो आज कोई पैर नहीं छूता, मैं तो उससे ज्यादा पैसा कमाता हूँ, उस समय तो सचमुच ज्यादा पैसा कमाता था उनसे। मेरे को तो आ, कोई हाथ पचास लोग तो नहीं आता मेरे को उससे हाथ मिलाने। उस समय आ, आ, सेल्फी नहीं हुआ करता था, उस समय स्मार्टफोन नहीं हुआ करता था, उस समय डिजिटल कैमरा हुआ करता था। तो लोग कैम चिंटू सर के साथ फोटो खिंचाने वाले, हम लोग लोग टाई शर्ट पैंट टाई पहने हुए थे, कुछ लोग कोट पहने हुए थे और हम लोग जीन्स टी शर्ट पे गए हुए थे। तो जब चिंटू सर को लेके लोग किनारे होते थे तो हम लोग शर्मा के लग जाके किनारे खड़े हो जाते थे तीनों दोस्त, और चिंटू सर बुलाते थे, लेकिन फिर भी शर्म से नहीं जाते थे कि अरे यार क्या हो रहा है, समझ में नहीं आया।
चिंटू सर का फ्रेंड था इसलिए सीट मिल गई, सीट में बैठा, प्रोग्राम देखा। जिस बिजनेस को दो हजार, मात्र दो हजार का बिजनेस मैं समझता था, वो बिजनेस में जब वह हॉल में गया तो वहां तो मतलब जोश का समुंदर बह रहा था, जोश का समुंदर बह रहा था, लोग तालियां बजा रहे थे, लोग नाच रहे थे, लोग इतने एक्साइटेड थे, लग रहा था कि एक दूसरे को एकदम मतलब अजीब सा माहौल था, सब लोग दूसरों को प्रेरित कर रहे थे, मोटिवेट कर रहे थे। वहां पे एक बात मेरे को समझ में आ गई कि ये बिजनेस लाजवाब है, ये कंपनी भागने वाली कंपनियों में से नहीं है, ये कंपनी बहुत बड़ी कंपनी है। और फिर मैंने देखा कि स्टेज पे एक लड़का आया जो आरा आरा बिहार, पटना के बगल में आरा है, बिहार का आरा से आया, वो लड़का चढ़ा स्टेज पे और स्टेज पे उसने बहुत जोशीले आवाज में बोला कि मैं इस dewsoft में छह महीने से काम कर रहा हूं, छह महीने में मैंने पचास हजार रुपये कमा लिया। मैंने कहा ये बड़ा बिजनेस है, मैं समझ गया ये बड़ा बिजनेस है। एक हस्बैंड वाइफ आई, उन्होंने बताया कि पिछले डेढ़ साल से वो काम कर रहे हैं और आज वो इस बिजनेस से साठ से सत्तर हजार रुपये महीना कमाते हैं। मुझे लगा हाँ वाह, मेरे मेरे विजन क्लियर हो गया। फिर मैं देखा कि एक डॉक्टर साहब आए, डॉक्टर तो लाइट सोसाइटी होते हैं ना भाई, डॉक्टर समाज में तो उनको बहुत इज्जत मिलता है। डॉक्टर साहब आए, एक डॉक्टर आए और वो जब खड़े हुए तो बहुत सारे लोग उनके लिए खड़े हुए। वो जब स्टेज पे आए बहुत सारे लोग स्टेज खड़े हो गए, तालियां बजाने लगे उनके उनके हेलो बोलने से, गुड मॉर्निंग बोलने से। और फिर उन्होंने कहा कि मैं डॉक्टर हूं, पेशे से डॉक्टर हूं और मैंने इस बिजनेस की शुरुआत दो साल पहले की है या ढाई साल पहले की है। और फिर इस बिजनेस में उन्होंने लाखों रुपए कमाए और आज लाखों रुपए महीने कमाते हैं। मेरा जितना भी घमंड था, जितना भी मुझे लगता था कि मैं बहुत बड़ा बिजनेसमैन हूं, मैं बहुत कुछ करता हूं, मेरे पास टाइम नहीं है, वो सारा घमंड चूर का चूर हो गया, चकना चूर, चूर का चूर नहीं कहिए, चकना चूर हो गया। और दोस्त उसके बाद एक और बारी आई पंजाब से, उस प्रोग्राम में पंजाब से एक आदमी आए हुए थे जिन्होंने कहा कि मैं चार्टर अकाउंटेंट करके आया हूं, पचास साठ हजार की प्रैक्टिस है, मैंने ऑफिस बंद कर दिया है और पचास से साठ हजार रुपया का प्रैक्टिस बंद करके, मैं कॉमर्स बैच का लड़का हूं, सी ए बनना कॉमर्स बैच के लिए सी ए बनना एक ख्वाब होता है, एक मतलब टारगेट होता है कि वो सी ए बने, लाइफ में कुछ बड़ा करे। मेरे को लगा कि यार मैं तो सी ए नहीं बन पाया, लेकिन जो सी ए है वो उस बिजनेस को छोड़ दिया, वो उस अपनी प्रैक्टिस को छोड़ दिया और इस बिजनेस में काम करता है। और उन्होंने बताया कि इस बिजनेस से वो छह लाख रुपए महीने कमाते हैं। मेरे तो दिमाग में हो गया कि अब मैं करूंगा तो यही बिजनेस करूंगा, दुनिया में चाहे जो हो जाए, जो बोल दे, मैं इस बिजनेस से अलग नहीं होऊंगा और मैं यही बिजनेस करूंगा। दोस्त तैयारी हो गई, इस बिजनेस की शुरुआत करने के लिए सोच लिया, आया, ज्वाइन किया इस सिस्टम को, ज्वाइन किया और उसके बाद सोचा कि अब मुझे मना करने वाला कौन है, मैं तो इतने दोस्त है मेरे, इतना सर्किल है मेरा, जिसके पास जाऊंगा वो ज्वाइन कर जाएगा।
और सोचा सबसे पहले किसको ज्वाइन करवाऊं। तो मेरे एक फ्रेंड थे, संजय बोल के फ्रेंड थे, जो कंप्यूटर इंस्टीट्यूट चलाते थे, उनके साथ पच्चीस तीस लड़के थे। तो मुझे लगा कि इसे मैं प्लान बताऊंगा ना, इसे सिस्टम बताऊंगा ना, तो ये ज्वाइन करेगा तो पच्चीस तीस लोग ज्वाइन कर जाएगा, उसके बाद मेरा बिजनेस तो टॉप क्लास का हो जाएगा। मैं एक्साइटेड था, मैं मतलब पूरे एग्रेसिव था, एक्साइटेड था, और मुझे लगा कि अब बहुत जल्दी मुझे सब हासिल करना है जो सेमिनार हॉल में देखा था। और गया हूं उसके पास, उसके पास जाकर मैंने बताया, सिस्टम बताया कि भैया ऐसे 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 है। उसने पूरी बात सुनी, मुस्कुराया, फिर पूरी बात सुनी, मुस्कुराया, फिर मैं जैसे उससे बोलता गया वो सुनता गया और मुस्कुराता गया। उसके बाद उसने कहा कि मैं जब बोला क्या तो क्या बोलता है, ज्वाइन करेगा क्या? उसने बोला कि यार पहले बता तो मुझे करना क्या है, तू तो सिर्फ ये बताना है कि दो आदमी ज्वाइन करवाना है फिर लाखों रुपए आएंगे, तू बता तो पहले कि कंपनी क्या है, कंपनी का सिस्टम क्या है, बता तो पहले। और उसने एक कागज और कलम मेरे तरफ फेंक दिया, एक कागज और कलम मेरे को दे दिया कि इस पे बता, एक पैड पे बता, एक डायरी पे बता, बता क्या है। दोस्त बहुत एक्साइटेड था, लगता था कि बहुत कुछ बता दूं, लेकिन बता ही नहीं पाया, बता ही नहीं पाया। कागज पेन में मैं डायरी पेन उठाया कि मैं इसको बताऊंगा, dewsoft बताऊंगा, लेकिन मैं dewsoft भी नहीं लिख पाया। मैं अंदर से बड़ा प्रयास करना चाह रहा था कि मैं इसे बताऊं, हो ही नहीं पाया, हो ही नहीं पाया। जैसा कि आज का प्रोग्राम का थीम है कि शुरुआत में सभी काम जो है डिफिकल्ट लगता है, टफ लगता है, बाद में काम करते करते आसान हो जाता है। वो आज मुझे समझ में आ रहा है कि मैं जितना मतलब शेयर मार्केट में लाखों लोगों लाखों रुपए लोगों को लगा दिया करता था, लेकिन उसके पास गया, उसके पास जाके dewsoft की एंट्री नहीं निकाल पा रहा था, क्योंकि मैं उसे बता ही नहीं पा रहा था। मेरे अंदर बहुत कुछ था, मैं बताना चाह रहा था, मेरे अंदर बहुत कुछ था, लेकिन मैं नहीं बता पा रहा था क्योंकि मैं जानता ही नहीं था उस तरह का। मैं सिर्फ मोटिवेट था, मैं सिर्फ सुना था। उसने बहुत कुछ बोला, उसने बहुत बोला, इनडायरेक्ट रूप में बोलूं तो बहुत बेइज्जत किया, धर के रगड़ दिया, क्योंकि मुझे कुछ जानकारी नहीं था, ना कंपनी के बारे में जानकारी था, ना कंपनी के प्रोडक्ट के बारे में जानकारी था, और मैं ना कंपनी के प्लान के बारे में जानकारी था। उसने धर के रगड़ दिया मुझे, मैं बहुत शर्मिंदा हुआ। और मैं यहां बोलना चाहूंगा कि अगर कोई इस बिजनेस में ज्वाइन करने वाला पहला साठ से सत्तर आदमी जो फेल होता है, उसके पीछे यही रीजन है कि जब वो इस बिजनेस को छोड़ता है तो अपने आदमी से उम्मीद करता है और अपने आदमी के पास जब वो जाता है और उसको प्लान बताता है या सिस्टम बताता है मौखिक रूप से कि वो ये सोच के कि वो ज्वाइन कर जाएगा, और ज्वाइन नहीं करता, रिजेक्शन मिलता है, तो वो घबरा जाता है और डर जाता है और इस बिजनेस से bye bye tata bye bye कह देता है। और मैंने उस समय मुझे भी लगा कि अब ये बिजनेस मैं गलत जगह आ गया, लेकिन मेरे दिमाग में आया कि नहीं, अगर गलत जगह होता तो वो डॉक्टर साहब गलत जगह पे नहीं है, अगर गलत होता तो वो हस्बैंड वाइफ गलत नहीं है, अगर गलत बिजनेस होता, गलत सिस्टम होता तो सी ए कर रहा आदमी नहीं करता, और अगर गलत होता तो मेरा दोस्त चिंटू नहीं कर रहा होता। मैंने फिर अपने आप को समझोरा, अपने आप को समेटा और एक बार फिर से अपने अंदर जुनून भरा और मैंने क्या किया, स्वयं चिंटू सर से संपर्क साधा और बताया कि मुझे यार बिजनेस करना है, मुझे सिखाओ। और संजोग से ए बी सी टावर पटना में उसी समय ट्रेनिंग मीटिंग थी, मैं ट्रेनिंग मीटिंग में जाने को मौका मिला, जहां पे मैंने सीखा कि कैसे आप लिस्ट बनाते हैं, कैसे आप अपॉइंटमेंट फिक्स करते हैं, कैसे आप प्लान बनाते हैं, कैसे आप प्लान बताते हैं, कैसे फॉलो अप करते हैं, कैसे ड्रीम बिल्डिंग करते हैं। और ये सब सीखने के बाद मैं घर आया और घर आने के बाद पूरे दिल से बता रहा हूं, एक दिन नहीं, दो दिन नहीं, तीन दिन नहीं, कई दिन लगातार, कई दिन मैंने किसी को अप्रोच नहीं किया, कई दिन लगातार मेरा सिर्फ एक काम होता था, सुबह उठ के भी वही काम होता था, ऑफिस जाता था उस पे भी वही काम होता था। मेरा ध्यान शेयर में नहीं रहता था, मेरा ध्यान रहता था कि इस प्लान को सीख ले, इस कंपनी के प्रोडक्ट को सीख ले। और उसके बाद मैंने इसके प्लान को सीखा। एक पेज नहीं, दो पेज नहीं, कई कॉपियां मैंने खत्म कर दी, कई डायरियां मैंने खत्म कर दी और सीखा, खुद से सीखा, किसी को नहीं देता था, खुद का प्लान खुद को देता था और खुद का प्लान खुद को देते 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 देते, एक बार नहीं, कई बार नहीं, कई बार नहीं, कई बार, एक एक दिन में पच्चीस पच्चीस बार खुद को प्लान देता था। और एक दिन ऐसा आ गया तो दस दिन के अंदर ही अंदर ऐसा हो गया कि मुझे अपने प्लान पे, जब मैं खुद को प्लान देता था तो मुझे खुद में एक्साइटेड लग जाता था कि या ये कोई प्लान है, ये सिस्टम है, अब यहां से कोई मुझे रोक नहीं सकता, अब यहां से कोई मुझे हरा नहीं सकता। और उसके बाद मैं अपनी फीलिंग बताने के लिए छोटी सी कहानी आपको बताता हूं कि एक बहुत बहुत बड़े राजा थे, बहुत बड़े राजा, उनके शौर्य की कहानी दूर दूर तक फैली हुई थी। वो राज का काम भी करते थे और बहुत मराठी थे। उनके निशाना, वो जो बंदूक चलाते थे तो उनका निशाना अचूक था और इस कारण से उनका बहुत नाम था, बहुत शूरवीर राजा थे। एक बार जब वो राज दरबार का काम खत्म करके अपने महल में लौट रहे थे तो महल में लौटते समय उन्होंने देखा, एक जगह रुक गए, उन्होंने देखा कि उनकी रानी और उनका पांच साल का बेटा खेल रहा है। रानी कुछ काम कर रही है और पांच साल का बेटा लकड़ी के कुछ खिलौने से खेल रहा है। और पांच साल का बेटा जब लकड़ी खिलौने लेके थोड़ा सा आगे बढ़ जाता था तो रानी उसकी काम कर रही है तो रानी बोलती थी, अरे उधर मत जाओ, उधर मत जाओ, उधर जाओगे चूहा काट लेगा। और वो डर के घबरा के पीछे आ जाता था, मां के बगल में फिर बैठ जाता था, फिर खेलते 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 फिर आगे बढ़ता था, फिर वो फिर आगे बढ़ गया, फिर उधर जाएगा, फिर चूहा काट लेगा, चूहा काट लेगा, फिर बढ़ गया। ये राजा देख रहा था।
जब वो बच्चा आगे बढ़े, रानी बोल दे कि चूहा काट लेगा, वो लड़का डर के वापस मां के पास आ जाता था। राजा देख रहा था, राजा को देख के बड़ा शर्म लगा, अरे यार इतने बड़े मैं राजा हूं, इतना बड़ा राज्य का ये राजकुमार है और ये चूहा से डरता है, ये चूहा से डरता है। वो डर गया, वो मतलब उसको अजीब सा फील होने लगा, कितने बड़ा मिल रहा, मेरे नाम का क्या होगा, लोग मेरे नाम से दूसरे राजा थर थर कांपते हैं और मेरा राजकुमार जो है वो चूहे से डरता है। उसके दिमाग में खलबली मच गई। उसी समय उसी समय वो गुस्से में आया, पांच साल के बच्चे को उठाया और उठा के लेके चला गया, अपने कुछ सैनिकों को लिया। रानी देख समझ चुकी थी कि राजा गुस्से में है, कुछ बात तो है जो गुस्से में है, लेकिन कुछ नहीं पूछ पाई और उठाया अपने बच्चे को ले गया और बीच जंगल में कुछ सैनिकों के साथ बीच जंगल में बच्चे को रख दिया। बच्चे को डर से रोने लगा, चिल्लाने लगा और उसको वहां पे बैठा दिया और बैठाने के बाद खुद आके दूर आके पेड़ के पीछे छुप गया, सभी सैनिकों को भी छुपा दिया और बच्चा चिल्ला रहा है, चीख रहा है, चिल्ला रहा है, पापा पापा बुला रहा है, पिताजी पिताजी बुला रहा है, लेकिन वो सुन नहीं रहा है। उतने में कुछ देर के बाद उसकी आवाज पूरे जंगल में बोल रही थी, उसकी रोने की आवाज पूरे जंगल में कौंध रही थी। वो रोने की आवाज सुन के एक भेड़िया आता है। जब भेड़िया आता है, भेड़िया उसको देखता है, उसको समझ में आता है ये मेरे लिए आहार है, ये मेरा खाना है। और उसको खाने के लिए वो धीरे धीरे जैसे ही पास में आता है और उसको देख के बुर्राता है, तब पीछे से राजा अपना बंदूक निकालता है और आसमान में फायर करता है और होता है धाम। जैसे ही धाम की आवाज होती है, भेड़िया भाग जाता है। कुछ देर के बाद फिर बच्चा रो रहा है, डरा हुआ है, रो रहा है। फिर भेड़िया आता है, फिर गुर्राता है, फिर देखता है और उसको खाने के लिए आगे बढ़ता है। फिर राजा हाथ निकालता है, धाम बंदूक निकालता है, हवाई फायर, धाम सुनता है, फिर भेड़िया भाग जाता है। बच्चे को समझ में आ जाता है वो धाम करने से भाग जाता है। अगली बार भेड़िया आता है, बच्चा इस बार रोता नहीं है, डरता नहीं है। जैसे ही भेड़िया आता है, गुर्राता है, बच्चा खड़ा होता है, दोनों हाथ ऊपर करता है, धड़ाम धड़ाम करता है, भेड़िया भाग जाता है। दोस्त उसका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ जाता है। धड़ाम की आवाज से भेड़िया भागता है। अगली बार फिर भेड़िया आता है, राजा बंदूक गोलियां नहीं चलाता है, राजा फायर नहीं करता है, बच्चा ही खड़ा होता है और फिर बोलता है धड़ाम धड़ाम। मैं प्लान सीख चुका था, मेरे अंदर जुनून आ चुका था कि अब मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा, जो मुझे मिलेगा उसे मैं प्लान बताऊंगा, उसके सारे सवालों का जवाब दूंगा। इतना कॉन्फिडेंस आ गया था, उस बच्चे की तरह मेरे अंदर आ गया था कि वो धड़ाम सुन के भेड़िया भागेगा, यहां मेरे सारे सवालों का जवाब सुन के यहां ज्वाइनिंग आएगी। और मैं जिससे मिलता था वो ज्वाइनिंग करने को तैयार हो जाता था। एक आदमी गार्जियन को प्लान देता था, एक आदमी की प्लानिंग होती थी और तीन बच्चे ज्वाइन कर जाते थे। मेरा बिजनेस अब अच्छा होने लगा, मैं काम करने लगा, अच्छा होने लगा, आगे बढ़ने लगा। दोस्त पटना में मैंने कुछ चालीस पचास लोगों की टीम बनाई, उसी में एक दोस्त मिल गया।
उसी में एक दोस्त मिल गया और मेरे बिजनेस की, बहुत बड़े बिजनेस की शुरुआत होने जा रही थी, मुझे पता नहीं था, बहुत बड़े बिजनेस की शुरुआत होने जा रही थी। वेस्ट बंगाल आसनसोल से एक मेरा फ्रेंड मिल गया, वो भी अपनी जिंदगी में कुछ करना चाहता था, लाइफ में बड़ा बनना चाहता था। उसने कहा यार ये सिस्टम मुझे बताओ, उसको बताया, पटना में बताया, अच्छा लगा। उसने कहा मेरे यहाँ आओ, मैं उसके यहाँ गया, उसके यहाँ बातें किया, ऐसे करके वहां पे प्लान व्लान करके दस बारह लोगों को ज्वाइन करवाया। और फिर वहां से एक एक रूम में मैं रहता था और मेरा यही काम था, यही काम था कि लोगों को तुम पकड़ पकड़ के लाओ और मैं प्लान बताता हूं। मेरा काम और कुछ नहीं था, मैं लोगों को प्लान करता था, रूम में बैठ के फॉलोअप करता था और वहां से बिजनेस बिजनेस धीरे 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 चलने लगा। सप्ताह में दो पेमेंट, चार पेमेंट, पांच पेमेंट निकलने लगा। उसी वक्त मैं थैंकफुल कहना चाहता हूं dewsoft का, थैंकफुल कहना चाहता हूं सी एन एस का, जिनका ट्रेनिंग सिस्टम इतना एडवांस है, जिनकी ट्रेनिंग सिस्टम इतना फास्ट है कि कब जिसको जो चीज चाहिए वो मिल जाता है। उस समय क्योंकि आसनसोल और पटना की दूरी साढ़े तीन सौ से चार सौ किलोमीटर होती है, दूर था, तो उस समय हमें मौका मिला, एक पटना में प्रोग्राम हुआ तारामंडल में, और उस समय मौका मौका मिला कि एक प्रोग्राम में आइए। तो हम लोग उस समय तक पच्चीस तीस लोगों की टीम हम लोगों ने बना लिया था और बिजनेस बहुत आगे बढ़ नहीं रहा था क्योंकि मैं अकेले प्लान किए जा रहा था और लोग मेरे लोग कुछ जानते नहीं थे। आया पटना के प्रोग्राम में आया दोस्त, और ये ये बात बहुत गौर से सीखने की बात है, जानने की बात है कि वहां मैं क्या सीखा। उस प्रोग्राम में मैं आया, इस प्रोग्राम में आने के बाद जब बैठा, पूरा प्रोग्राम देखा, समझ में आ गया। मैं पटना का था, पटना में आने के बाद भी पटना घर नहीं आया। मैं जैसे आया था आसनसोल से अपने बीस दोस्तों के साथ मुझे लेके इक्कीस, वैसे वापस चला गया। और उस दिन एक चीज सीखा जो सबसे बड़ी चीज है एक नेटवर्कर के लिए, लर्न, टीच, डुप्लीकेट। जो आप सीखिए उसको सिखाइए, उसको लर्न कीजिए, टीच कीजिए और सामने वाले को ऐसा करने के लिए डुप्लीकेट कीजिए। मैं अकेला उस समय प्लान करने वाला था, जब मैं उनको बीस लोग गए थे, उन बीसों को सात दिन तक, सेवन डेज मुझे याद है, सेवन डेज हम लोगों ने कोई प्लान नहीं किया, कोई प्लानिंग नहीं की, बस यही काम किया, प्लान कैसे करते हैं, यही काम किया, प्लान कैसे करते हैं। सात दिन तक बीस आदमी के साथ प्लान शेयर किया और बीसों आदमी को अपने जो मैं प्लान जानता था वो प्लान ट्रांसफर कर दिया दोस्त। और उसके बाद जो बिजनेस में उतार, जो चढ़ाव आया, जो मतलब बदलाव आया, वो अनोखा था, वो अनोखा बदलाव था। धीरे धीरे वो मैं एक प्लान करने वाला दिन भर में पांच प्लान करता था, छह प्लान करता था, अब हम इक्कीस लोग प्लान करने वाले हो गए। अब एक एक दिन में सौ सौ प्लान होने लगे, अब एक एक दिन में डेढ़ डेढ़ सौ प्लान होने लगे, सत्तर प्लान, अस्सी प्लान, डेढ़ सौ प्लान, ऐसा होने लगा। बिजनेस करने आ, अब बिजनेस की शुरुआत हो गई। करते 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 लगभग दस माइल का मेरा हो गया।
दस माइल। तो आप अगर अपने बिजनेस को बिल्ड करना चाहते हैं तो अपने अंदर के टैलेंट जो आपने सीखा है, अपने अंदर के टैलेंट अपने डाउनलाइन में डाल दीजिए। अपने अंदर के टैलेंट अपने आप मत रखिए कि यार सिर्फ ये मेरा नाम हो, नहीं, ये बिजनेस फैलाने का है। अपने अंदर के नीचे के लोगों को बताइए कि आप कैसे बिजनेस को करते हैं। आप देखेंगे कि आप एक आदमी हैं, जब आप अपने जैसे बीस आदमी को कन्वर्ट कर देंगे तो आप इमेजिन करें कि आपका बिजनेस कितना ग्रोथ हो सकता है। अगर आपके पास दो आदमी हैं तो एक आप और एक वो, अगर वो भी कर देंगे तो हंड्रेड परसेंट आप बिजनेस को बढ़ा लेते हैं दोस्त। और वहां से एक वाक्य मैं आपको और बताता हूं, मेरी जिंदगी का बहुत बड़ा वाक्य था, दस माइल के आसपास हो गया था। इस दौरान कई सेमिनार किए, कई प्रोग्राम किए, और एक बार मेरे को फोन आता है पटना से, क्योंकि उस समय मोबाइल फोन इतना एग्रेसिव नहीं था, मेरे पास फोन था, चिंटू सर के पास फोन था, लेकिन जहां मैं काम करता था वहां नेटवर्क नहीं था, वहां पब्लिक बूथ था जहां पे मैसेज छोड़ा जाता था। चिंटू सर का फोन आता है कि बर्धमान, जो आसनसोल से एक सौ एक सौ दस किलोमीटर दूरी पे है, एक प्रोग्राम हो रहा है, बर्धमान में एक प्रोग्राम हो रहा है जिसपे मैं चीफ गेस्ट हूं, और क्योंकि चिंटू सर की टीम बहुत बड़ी टीम थी, हर जगह उनका प्रोग्राम होता था, तो अगर आपको टिकट चाहिए तो बताइए, पचास से साठ टिकट या सौ टिकट हम अवेलेबल करवा सकते हैं। हम लोगों को ये लगा, मुझे ये लगा ये मौका है। हम लोग फिर बीस से पच्चीस लोग बैठे, क्योंकि दस माइल कर चुका था तो मेरे नीचे दस ऑर्बिट होल्डर हो चुके थे। बैठे, जब हम लोग बैठे, सब लोग बैठे, बीस पच्चीस लोग जब हम लोग मीटिंग कर रहे थे बैठे, तो हम लोगों ने बातें करा कि ये मौका है, ये मौका है, चिंटू सर को देखने के लिए हम लोग को चार सौ किलोमीटर दूर पटना पहुंचना पड़ता है, ये मौका है, रियल मौका है जहां पे आप अपने बिजनेस को बढ़ा सकते हैं। और हम लोगों ने उस प्रोग्राम की तैयारी करनी शुरू कर दी, नहीं सोचा कि कितने टिकट मिलनी है, नहीं सोचा क्या करना है, और सोच लिया कि इस बिजनेस में कुछ बड़ा करने के लिए इस सेमिनार का फायदा उठाएंगे। और दोस्त तैयारी करने लगे, तैयारी करते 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 गली गली जाके इस प्रोग्राम को आइडेंटिफाई करना शुरू किया, घर घर जाके प्रोग्राम को आइडेंटिफाई करना शुरू किया। और प्रोग्राम को आइडेंटिफाई करते करते जब सेमिनार में जाने का वक्त आया तो हम लोग, चूंकि बस से जाना था, बस हायर करना था, हम लोग एक बस, दो बस, तीन बस, चार बस, पांच बस, मतलब करते करते ऐसे ऐसे होते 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 जब सेमिनार हॉल में पहुंचे तो पूरे ग्यारह बस के साथ पहुंचे, लगभग आठ सौ आदमी के साथ। चिंटू सर जब सुने बहुत डांटा गरी, यार दूसरे का प्रोग्राम में सौ आदमी की सौ टिकट आपको मैक्सिमम मिल सकता था, आप आठ सौ आदमी के साथ आप आते हो। मैंने कहा सर मुझे तो लगा कि हम तैयारी करेंगे, तैयारी करते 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 ऐसे हो गए डाउनलाइन को मना नहीं कर सकते हैं। प्रोग्राम में फिर आठ सौ लोग हमारे बैठे दोस्त, उसका नतीजा ये हुआ, उसका नतीजा ये हुआ कि उस प्रोग्राम से कुछ महीनों के बाद मैं रॉयल्टी होल्डर हो गया, कंपनी के टू परसेंट का पार्टनर हो गया, और काम करने के एक साल के अंदर मैं डिप्लोमेट बन चुका था। तो अगर आपको, मैं सिर्फ इसलिए बता रहा हूं ये फीलिंग, अगर आपको समझ में आता है, अगर बगल कोई प्रोग्राम होता है तो सिर्फ सुनिए नहीं, अपने एसोसिएट के साथ जाइए नहीं, बल्कि उसको फायदा उठाइए, अपने बिजनेस के लिए फायदा उठाइए और पूरा जान लगा दीजिए। सिर्फ अकेले मत जाइए, आप अपने अगल बगल मोहल्ले सभी लोगों को तैयार कीजिए, लेके चलिए और देखिए आपको सक्सेस मिलेगी। जो काम एक साल में होना है वो काम एक महीने में हो जाएगा अगर आपने अपनी एनर्जी लगा दी। और ये एनर्जी मेरा काम कर गया। उसके बाद प्रोग्राम किया दोस्त, बहुत तेजी से बिजनेस बढ़ने लगा। कुमार मनीष सर का सपोर्ट मिला, कुमार मनीष सर का प्रोग्राम किया, दो तीन हजार लोगों का प्रोग्राम किया, रणविजय सर का प्रोग्राम किया। मुझे याद है पहली बार जब हमारे पास कोई हॉल नहीं था, आसनसोल में कोई हॉल नहीं था, इतनी बड़ी गैदरिंग को चार हजार लोगों का प्रोग्राम किया, तो वहां का सिनेमा हॉल बुक करके प्रोग्राम किया। उस सफलता की चरम सीमा बढ़ चुकी थी। पेमेंट, हमारा पेमेंट जो है, जो दो हजार, चार हजार, सात हजार, दस हजार आता था, वो पेमेंट अब लाख रुपया, अस्सी हजार, पचासी हजार, लाख रुपया बदल चुका था। अब वो लाइफ बदल चुका था। अब मैं कौशल से अब कौशल सर हो चुका था। और दोस्त, एक प्रोग्राम हमने यादगार प्रोग्राम किया, कहीं ना सिनेमा हॉल में जगह मिला ना हॉल में जगह मिला, तो हमने टेंट गाड़ के सात हजार लोगों का प्रोग्राम भी किया और बिजनेस बहुत तेजी से आगे बढ़ता चला गया। दोस्त, अगर आप प्रयास करेंगे तो आपका बिजनेस बढ़ेगा। हाँ, शुरू में मुश्किलें आएंगी, मुश्किलें आएंगी, लेकिन आपको तैयार रहना है, क्योंकि वो आने जो मुश्किलें आ रही है, जो आपको कठिनाई लग रही है, वो आने वाले समय में आसान हो जाएगा, क्योंकि वही तो अपना काम है, वही तो अपना काम है। दोस्त, एक बात और कहना चाहूंगा, इस बिजनेस में सक्सेस का एक बहुत बड़ा बहुत बड़ा मंत्र मुझे लगता है। एक छोटी सी बात मैं आपको दृश्य दिखाता हूं। जब सीता हरण हो चुका था, रामायण की एक बात बोल रहा हूं, सीता हरण हो चुका था, तो राम जी जब सीता को खोजने निकले, हनुमान जी का मिलन हुआ है, हनुमान जी और राम जी जब मिले, हनुमान जी ने राम जी से वचन दिया कि मैं सीता माता को खोज के लाऊंगा, और वो चल दिए, अपने कुछ लोगों को लेके सीता माता को खोज के लिए चल दिए चल दिए। लेकिन जैसे जैसे आगे बढ़ते गए, बढ़ने के बाद जाते हैं तो देखते हैं कि बहुत बड़ा समंदर है, बहुत बड़ा समंदर है जिसे लांघना आसान नहीं है। और वो निराश हो गए कि अब ये ये हो ही नहीं सकता, इसके आगे तो हमें जा ही नहीं सकता। क्यों? क्योंकि उनको श्राप मिला था कि वो भूल जाए। वो सारी शक्ति भूल चुके थे दोस्त, वो सारी शक्ति भूल चुके थे। और फिर जामवंत ने उनको उनकी शक्ति का याद दिलाया कि ये न, ये क्या है, ये समुद्र क्या है, ऐसे ऐसे सात समुद्र को तुम पार कर सकते हो, ये समुद्र क्या है, इसे तो तुम सुखा सकते हो, ऐसी ताकत है तुम्हारे अंदर। मैं सिर्फ आपसे पूछना चाहता हूं कि ये क्या था, ये क्या था?
जामवंत हनुमान जी को बताने जो, जो ताकत याद दिला रहा था वो क्या था? एक दृश्य और जान जाइए, महाभारत में जब कौरवों और पांडवों की सेना आपस में खड़ी हुई, खड़ी हुई दोस्त लड़ने के लिए, एक दूसरे से लड़ने के लिए, अर्जुन वीर थे, होनहार थे, वो उनको लगा उनके मत्थे युद्ध जीता जाना था। लेकिन जब अर्जुन ने जब बाण उठाया, तो धनुष उठाया, सामने देखे कि मेरे तो किसे मैं मार रहा हूं, चाचा को मार रहा हूं, किसे मैं मार रहा हूं, भतीजे को मार रहा हूं, किसे मैं मार रहा हूं, भाई को मार रहा हूं, किसे मैं मार रहा हूं, दादा परदादा लोगों को मार रहा हूं। वो बोले कि नहीं चाहिए मुझे सिंहासन, नहीं चाहिए मुझे गद्दी, नहीं चाहिए मुझे राजपाट। उस समय वो निराश हो गया, गांडीव गिरा दिया, धनुष तीर गिरा दिया। और उस समय भगवान कृष्ण ने उन्हें समझाया कि तुम सिर्फ गद्दी के लिए नहीं लड़ रहे हो, तुम सिर्फ जमीन के लिए नहीं लड़ रहे हो, राज्य के लिए नहीं लड़ रहे हो, तुम धर्म और अधर्म के लिए लड़ाई लड़ रहे हो और धर्म के पक्ष से लड़ रहे हो। धर्म का जीतना जरूरी है। ये क्या था जिसे गीता सार बना? ये क्या था दोस्त? ये कुछ नहीं था, ये मोटिवेशन था। भगवान को, बजरंगबली को, हनुमान जी को भी मोटिवेशन की जरूरत पड़ी। तो उन्होंने जब ये जाना तो उन्होंने लंका पार किया और रामायण रची गई। अर्जुन को मोटिवेशन की जरूरत पड़ी और खुद भगवान ने उन्हें मोटिवेट किया और महाभारत हुआ, धर्म की जीत हुई। दोस्त, अगर आप अपना बिजनेस बड़ा करना चाहते हैं, जब भी मौका मिले अपने मोटिवेशन को हाई रखो, मोटिवेशन डाउन मत रखो। जब भी मोटिवेशन कोई डाउन करे तो उसके बदले आप बुक्स पढ़ लो, उसके बदले अपने अपलाइन से बात कर लो, उसके बदले सेमिनार में चले जाओ, उसके बदले आप ट्रेनिंग मीटिंग में जाओ और ये जानो कि आपका लिया हुआ फैसला dewsoft में एक दिन बहुत बड़ा काम करने जा रहा है। आपका लिया हुआ फैसला आपके सपनों की जिंदगी दिलाने जा रहा है। आपका लिया हुआ फैसला आपको ही नहीं बल्कि आपके परिवार को फेमस करने जा रहा है। इसलिए अपने आप को मोटिवेट रखें, अपने आप को हमेशा आगे रखें और जो नेगेटिव बोलते हैं उन संपर्क से दूर रहें। दोस्तों, ये प्रोग्राम का आखिरी पड़ाव है। मैं कहना चाहूंगा कि मैं इस प्रोग्राम से सिर्फ जोश में काम करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आप जोश में काम ना करें, सिर्फ एक्साइटेड ना रहें। मैं जो काम करता हूं, मैं सिर्फ इसलिए काम नहीं करता हूं कि मुझे दो हजार रुपए आते हैं या मुझे दस हजार रुपए आ जाए या मुझे बीस हजार रुपए आ जाए या मुझे लाख रुपए आ जाए। नहीं, मैं इसलिए काम करता हूं कि इस बिजनेस से मैंने अपनी जिंदगी को बदलते हुए देखा है, इस बिजनेस से मैंने अपनी लाइफ को बदलते हुए देखा है, इस बिजनेस से मैं जानता हूं कि किसी की जिंदगी बदल सकती है, इस बिजनेस से मैं जानता हूं किसी की लाइफ बदल सकती है, इस बिजनेस में जानता हूं किसी के सपने पूरे हो सकते हैं, इस बिजनेस से मैं जानता हूं कि कोई अपने परिवार में पैसे कमाकर अपने बहन की शादी कर सकता है, अपने माता पिता के सपनों को पूरा कर सकता है। इसलिए पूरे प्राउड के साथ ये बिजनेस तो करता ही हूं, पूरे घमंड के साथ ये बिजनेस करता ही हूं और एक आस्था के साथ भी ये बिजनेस करता हूं, क्योंकि ये बिजनेस जो देता है वो दुनिया का कोई बिजनेस नहीं देता।
अंत में कहना चाहूंगा कि मैं धन्यवाद कहता हूं कि ऋषि सर का, जिन्होंने इतना अच्छा सिस्टम बनाया, इतना शानदार सिस्टम बनाया, ऐसा सिस्टम बनाया जहां पे युवा सपने देख सकते हैं, एक दो रुपए के नहीं बल्कि करोड़ों के सपने देख सकते हैं और सपनों को हकीकत में पूरा भी कर सकते हैं, उसके लिए मेहनत कर सकते हैं। तो thank you Rishi sir, आपने एक शानदार सिस्टम बनाया और इस सिस्टम से हम लोग ने अपना नाम कमाया है और आने वाला जनरेशन भी अपना नाम कमाएगा। Thank you, thank you very much. मुझे पूरा पूरा उम्मीद है कि मेरी बातें आप तमाम लोगों को समझ में आई आई होगी। Thank you sir.
Really sir मजा आ गया सर आज आपको सुन के सर, सच में रोंगटा खड़ा हो गया सर, इतना मोटिवेशन जब आपसे सुना सर। रियली में आपका सर जो जो स्पीच रहा सर बहुत ही शानदार रहा सर, और मुझे सर रियली फील होता है कि यहाँ से ये प्रीमियर से डिप्लोमेट का सफर सर बहुत जल्द हो जाएगा आपके प्रोग्राम के बाद। बहुत कुछ चीज सर है, बस थोड़ा सा आपको मेरे साथ बता पाया, क्योंकि मुझे लगता है सर कि ये प्रोग्राम के बाद बहुत जल्द हम लोग आगे बढ़ेंगे। हमारे साथ गेस्ट आए, I think मुझे लगता है कि उनके सारे डाउट्स क्लियर होंगे और वहां से ये स्टार्ट करके एक नए दौर में जाएंगे। नेक्स्ट हफ्ते और एक सीनियर से मिलेंगे और जहां से बहुत कुछ चीज हम लोग सीखेंगे। इस तरह सारे लोग बनाए रहे हम लोग के साथ, और अगले हफ्ते फिर हम लोग इसी वेडनेसडे को मिलेंगे, शाम को चार बजे मिलेंगे और भी एक सक्सेसफुल पर्सन के साथ dewsoft में जिन्होंने रिकॉर्ड पे रिकॉर्ड किए हैं उनसे हम लोग फिर से सुनेंगे। बस इतना कहने के बाद मैं आज से ये सेशन को बाइंड अप करता हूँ। Thank you, thank you all of you. जय dewsoft.